नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, जैसे कि हमारे क्वार्टर थ्री सीरीज की सीरीज चल रही है क्वार्टर थ्री रिजल्ट की, तो उसमें एक और शेयर का रिजल्ट आया Bhansali engineering polymer limited. Bhansali engineering polymer limited के अंदर मैंने वन वीक पहले भी कॉल दी थी, जो अपना उसमें पहला टारगेट था वो हिट होने के बाद, क्योंकि मैंने जो कॉल दिया था रिवाइजल, क्योंकि मेरे हिसाब से जो रिजल्ट था वो थोड़ा बहुत अच्छा आना था, बट रिजल्ट काफ़ी ख़राब आया है। क्या लेवल रहेगा, क्या रिजल्ट आया, उसके बारे में थोड़ी देर बात करते हैं। तो अब अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो bhansali engineering polymers limited के बारे में मैंने कई बार अपडेट दिया टाइम टाइम पे आपको। तो देखिए ये एक तरह के पिगमेंट के अंदर है, ठीक है ना, कलर पिगमेंट इनके प्रोडक्ट जो है ना पिगमेंट के अंदर है। ये दो तरह के प्रोडक्ट के अंदर ये प्रोडक्ट्स का इनका एबीएस प्रोडक्ट पिगमेंट यानी कलर पिगमेंट होते हैं। ये मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन कर रखा अपने प्रीवियस वीडियो के अंदर, आप वहाँ पे जाके चेकआउट मार सकते हैं, ठीक है ना। इस तरह के स्पेशलिस्ट कलर्स के अंदर कंपनी वर्किंग करती है, कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। काफ़ी अच्छा वेंचर है। कुछ गिनी चुनी तीन चार कंपनी जो इस पिगमेंट इस इस कलर स्पेशलिस्ट पिगमेंट के अंदर है, तो उसमें से एक bhansali engineering polymers limited भी है। तो देखिए आज के दिन इसका रिजल्ट कैसा है, क्योंकि रिजल्ट अभी इसका आया था साढ़े तीन बजे करीब, इसमें रिजल्ट में अपडेट आई थी। तो उसके बाद रिजल्ट के अंदर कैसा ओवरव्यू रहा वो समझते चलिए चलते हैं इसके रिजल्ट के ऊपर बात करते हैं। देखिए आज सत्रह जनवरी 2022 Nse Bse पे दोनों है। तो कंपनी का रिजल्ट अनाउंस हुआ है अभी तीन बजे करीब, इसका पूरा आउटकम निकल के आया है। तो कंपनी ने इस इस डिविडेंड भी कंपनी ने एक रुपये का डिविडेंड दिया, लास्ट क्वार्टर में भी कंपनी ने एक रुपये का डिविडेंड दिया। दोनों यानी कि टोटल यानी फाइनेंशियल ईयर 2021 और 22 के अंदर कंपनी ने अभी तक दो रुपये का डिविडेंड दे चुकी है। तो एक अनाउंसमेंट तो कंपनी की तरफ से ये आ रखी है, ठीक है ना। कंपनी ने इंटर डिविडेंड दिया है एक रुपये का अभी इस इस क्वार्टर रिजल्ट के अंदर। अब देखिए इस क्वार्टर थ्री का रिजल्ट कैसा है, तो वो चलते हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए इसके अंदर कैसा रहा रिजल्ट ये देखते हैं हम लोग। तो bhansali engineering polymers limited के अंदर तो इसका जो रिजल्ट आया ना थोड़ा सा लैक्स के अंदर आया। ये चलते हैं हम सीधा Ticker Tape के साइड में चलते हैं, पहले इसका मार्केट कैप समझते हैं। तो इसका मार्केट कैप है दो हज़ार छः सौ नब्बे करोड़ रुपए का, स्टॉक पी है सिक्स पॉइंट ट्वेल्व का है और stock return of R O C इसका है छियासी पॉइंट वन परसेंट का और बुक वैल्यू इसका बावन रुपये दो पैसे का है। रिटर्न ऑफ इक्विटी चौंसठ रुपये तिरसठ चौंसठ रुपये तीन पैसे का है और डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया जीरो पॉइंट बासठ रुपये परसेंट का, ठीक है। फेस वैल्यू इसकी एक रुपये की है। तो कंपनी के अंदर पॉजिटिव साइन क्या है, कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा फ्री है, कंपनी क्वार्टर क्वार्टर रिजल्ट अच्छे दे रही है, कंपनी कंपाउंडिंग एनुअल ग्रोथ जो है 82.2% के एनुअल ग्रोथ के साथ कंपनी ने अभी तक ग्रोथ दिखाई है। और कंपनी की रिटर्न ऑफ इक्विटी अच्छी खासी तीन तीन साल की three point three nine point sixty four percent. तो देखिए कंपनी में नेगेटिव साइन तो कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा कर्जा है, बाकी बाकी कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा फ्री हो गई। कंपनी के अच्छा खासा देखने को मिल रहा है हमारे को। तो इनका जो रिजल्ट है ये लैक्स के अंदर आया, देख सकते हैं आप।
ये देखिए इनका जो रिजल्ट है लैक्स के अंदर आया है, तो मैं आपको स्कैनर की साइड पे दिखा देता हूँ पूरा रिजल्ट। तो देखिए दिसंबर क्वार्टर दो हज़ार, दो हज़ार इक्कीस के अंदर क्वार्टर थ्री का रिजल्ट, इनकी टोटल सेल हुई है 342 लाख की, 342 लाख की। तो इनका ऑपरेशन प्रॉफ-, ऑपरेशन प्रॉफिट आया अट्ठानवे लाख का और नेट प्रॉफिट आया छिहत्तर लाख का। तो ईपीएस इनका चार पॉइंट फिफ्टी सिक्स हुआ है। तो लास्ट क्वार्टर इनकी सेल थी 375 लाख की और लास्ट, लास्ट क्वार्टर में इनका प्रॉफिट था एक सौ चौंसठ लाख का और ईपीएस था सात पॉइंट पैंतालीस और नेट प्रॉफिट था 124 लाख का। तो देखिए सेल में कमी देखने को मिल रही है आपको, सेल में थोड़ी बहुत कमी देखने को मिल रही है क्वार्टर क्वार्टर वाइज। देखिए लास्ट क्वार्टर सेल थी 375, घट के हुई है 342 और ऑपरेशन प्रॉफिट था एक सौ चौंसठ, वो घट के हुआ अट्ठानवे और नेट प्रॉफिट था 124 से घट के हुआ छिहत्तर, छिहत्तर लाख। और ईपीएस में भी घटत देखने को मिल रहा है हमारे को। लास्ट क्वार्टर में ईपीएस था हमारा सात पॉइंट पैंतालीस, वो घट के हुआ चार पॉइंट छप्पन। तो ईपीएस में क्वार्टर क्वार्टर वाइज गिरावट देखने को मिली है, नेट प्रॉफिट में गिरावट देखने को मिली है और ऑपरेशन प्रॉफिट में भी और सेल के अंदर भी गिरावट देखने को मिली है ईयर ईयर क्वार्टर क्वार्टर वाइज। अब चलते ईयर ईयर वाइज, तो दिसंबर 2020 के अंदर नेट नेट सेल हुई थी इनकी, टोटल सेल हुई थी 411 लाख की और वो घटके हुई है 342 लाख की। ऑपरेशन प्रॉफिट आया था एक सौ चौरासी का, वो घटके हुआ अट्ठानवे का, तो प्रॉफिट भी घटत देखने को मिली हमारे को। और नेक्स्ट प्रॉफिट था हमारा 136, वो घटके हुआ छिहत्तर और ईपीएस था हमारा आठ पॉइंट ब-, आ, आठ पॉइंट बीस, वो घटके हुआ है फोर पॉइंट छप्पन। तो देखिए ईयर ईयर भाई बहुत ज़्यादा डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, हंड्रेड, हंड्रेड के आसपास का डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। देखिए लास्ट ईयर सेल थी 411, वो घट गई चार, तीन सौ बयालीस और प्रॉफिट था एक सौ चौरासी, वो घट के हुआ एक सौ अट्ठानवे हुआ नाइन्टी एट और ईपीएस था हमारा आठ पॉइंट बीस, वो घट के हुआ फोर पॉइंट, यानी ईपीएस में तो फिफ्टी परसेंट डाउनफॉल देखने को मिल रहा है। नेट प्रॉफिट में भी फिफ्टी परसेंट डाउनफॉल देखना है, सेल के अंदर भी फोर्टी परसेंट डाउनफॉल देखने को मिला है। देखिए quarter quarter wise year year wise result काफ़ी ख़राब आया है, ज़्यादा ख़राब भी नहीं है, क्वार्टर क्वार्टर वाइज थोड़ा बहुत स्टैब्लिश है, बट ईयर ईयर वाइज रिजल्ट काफ़ी ख़राब आया है। तो रिजल्ट ख़राब आने की वजह से शेयर के अंदर मूवमेंट बहुत तेज़ी से बदलेंगे और तेज़ी से बदल भी गया होगा। अभी थोड़ी देर में आपको समझा दूँ। तो देखो मॉरल द स्टोरी है कि इसका रिजल्ट काफ़ी ख़राब आया क्वार्टर क्वार्टर वाइज भी ईयर ईयर वाइज कंपेरिजन करेंगे तो। तो अब चलिए इसके अंदर कैसा रहा इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न वो देखते हैं। तो देखिए दिसंबर क्वार्टर के अंदर सेल शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो देखिए इसके अंदर प्रमोटर की होल्डिंग तो सेम है फाइव छप्पन पॉइंट पैंतालीस, मगर एफ I ने अपनी होल्डिंग घटाई है, यानी पहले लास्ट क्वार्टर में एफ I की होल्डिंग, होल्डिंग थी वन पॉइंट एटी एट, वो घट के हुई है वन पॉइंट चौवन, एक नेगेटिव साइन ये आगे निकल के। और डी I S ने अपनी होल्डिंग सेम रखी है जीरो जीरो पॉइंट टू और जीरो जीरो पॉइंट टू इस क्वार्टर में भी है। और पब्लिक की holding one point fifty six last quarter में, इस क्वार्टर में वन पॉइंट फोर्टी फोर्टी नाइन। तो देखिए एफ I S ने अपनी होल्डिंग डिक्रीज करी, ये भी एक नेगेटिव साइन है। नेगेटिव साइन कई सारे के देखिए इनके रिजल्ट, रिजल्ट के अंदर सेल कम आई है, प्रॉफिट कम आया है और ईपीएस डाउन गया है। और सेकंड फोर्थ इस रिजल्ट के अंदर इनको एफ I S ने अपनी होल्डिंग कम करी है। तो नेगेटिव साइन हमारे को चार दिख गए। तो मोरल द स्टोरी ये कि इसका क्वार्टर थ्री का जो रिजल्ट है बहुत बेकार आया है एक तरह से, और इसका इंपैक्ट आपको देखने को मिला शेयर के अंदर। चलती है शेयर के अंदर आज का मूवमेंट कैसा रहा वो समझते हैं। तो देखिए आज ये दस परसेंट की तेजी के साथ ये बंद हुआ है।
दस परसेंट की गिरावट के साथ एकदम से बंद हुआ ये। तो आज ओपन होता है एक सौ अठहत्तर रुपये पे, हाई मारा एक सौ अस्सी रुपये पचासी पैसे का, लो मारा एक सौ साठ रुपये का, फिफ्टी टू हाई है इसका एक सौ दो सौ बाईस रुपये पचास पैसे, फिफ्टी टू एक सौ पच्चीस रुपये पचहत्तर पैसे का। पाँच दिन के अंदर अभी तक इसने आठ परसेंट माइनस में रिटर्न दिया, वन मंथ के अंदर अभी तक इसने तीन परसेंट पॉजिटिव में रिटर्न दिया है, सिक्स मंथ के अंदर अभी तक इसने सिक्स परसेंट रिटर्न दिया पॉजिटिव में, ईयर टू डेट के अंदर इसने चार परसेंट रिटर्न दिया। अब चलते हैं इसके अंदर, देखिए कहाँ पे सपोर्ट मिल रहा है हमारे को। देखिए लोअर बॉटम टॉप बन चुके हैं इस टाइम पे, देखिए लोअर बॉटम टॉप से ही वापस हुआ है। तो अगर ये कल के दिन एक सौ छप्पन के लेवल को तोड़ता है तो इसमें और गिरावट देखने को मिलेगी। तो मेरा मानना है अभी इसके अंदर अवॉइड करिए, इसके अंदर आपके पास है, अगर ऊपर लेवल पे था तो आप होल्ड रखिए इसको, बेचिए मत, जिस तरह से गिरा है वैसे ही बढ़ के आएगा वापस, क्योंकि अब इसने अपने लेवल तोड़ दिया। ये 200 डे के एम ए और 150 और 100 डे के एम ए के नीचे चला जा चुका है और 21 डेज़ के एम ए को भी क्रॉस करा और इंडिकेशन काफ़ी गिरावट के देखने को मिले, अच्छी खासी बल्क सेलिंग हुई है इसके अंदर। तो आपको क्या करना है अभी भी, अगर ये कल के दिन 155 के लेवल को होल्ड करता है तो इसमें बने रहिए, अगर इससे नीचे जाता है तो इसमें एग्जिट कर जाइएगा। अब इसमें फ्रेश बाइंग बिल्कुल नहीं करनी है, क्योंकि जिस तरह से इंडिकेशन दिखे हैं ये लोअर वो टॉप बॉटम बना चुका है। ये, ये देखिए इस टर्म से इधर भी एक बॉटम एक सपोर्ट है, ये एक 160 पे सपोर्ट है। अगर ये सपोर्ट टिक जाती है तो 160 की सपोर्ट टूटेगी तो ये आएगा 159 के, 159 की सपोर्ट टूटेगी तो ये 155, 132, 130 के पहले नहीं रुकेगा ये शेयर। अब एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ बत्तीस के लेवल पर हम फिर से बाइंग के देखेंगे, पर अभी के लिए आपको अवॉइड करने शेयर से निकल जाना है, फ्रेश बाइंग बिल्कुल नहीं करनी है, गिरना है गिरने दीजिए, क्योंकि रिजल्ट काफ़ी ख़राब है, तो इससे इसमें गिरावट देखने को मिलेगी आपको। अगर 130 पे सपोर्ट लेके फिर से उठता तो आप 130 के लेवल पर आप फिर से फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.